नमस्कार, मैं निमिषा सिंघल आगरा से हूँ। मेरा एक काव्य संग्रह जब नाराज़ होगी प्रकृति पहले प्रकाशित हो चुका है और एक दूसरा काव्य संग्रह मेरा अभी प्रकाशित होने वाला है, जिसमें से कुछ रचनाएँ आज मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। एक कवि का जाना। एक कवि अपनी दूरदृष्टि और लेखनी से, एक कवि अपनी दूरदृष्टि और लेखनी से पूरे संसार का दुख समेट बिखेर देता है कीमती मोतियों सी सुंदरता कागज़ों पर। इनकी चमक से मिलती है कुछ भटके पथिकों को राहें, कुछ दुखती रगों को शांति, किसी उल्लासित मन को प्रेम, किसी अधूरे से हृदय को अपनी सी कहानी, किसी दुखी को संतोष, किसी अधीर मन को धैर्य, सभी को उनके हिस्से का कुछ न कुछ देकर विदा हो जाता है कवि इस संसार से, विदा हो जाता है एक कवि इस संसार से। चमकता सितारा बन, चमकता सितारा बन। मेरी दूसरी रचना है प्यार बचा रह जाएगा। सूख जाएँगी नदियाँ जब बादलों के इंतज़ार में, सूख जाएँगी नदियाँ जब बादलों के इंतज़ार में, धरती चटक कर छुपाने लग जाएगी, धरती चटक कर छुपाने लग जाएगी जब भूख प्यास से व्याकुल जीवों को पाताल में। ज्वालामुखी से निकलते लावे से, ज्वालामुखी से निकलते लावे से जब नष्ट होने लगेगी दुनिया, बिजलियाँ चमकेंगी जब आसमान में, बिजलियाँ चमकेंगी जब आसमान में, जल प्रलय भी ले डूबेगी जब बची कुची आबादी, जल प्रलय भी ले डूबेगी जब बची कुची आबादी, तब भी प्यार बचा रह जाएगा जो फूटेगा फिर कभी किसी पत्थर से कोपल बन, जो फूटेगा फिर कभी किसी पत्थर से कोपल बन, सूखी धरती से जलधारा बन, और फिर से करेगा एक प्रेममयी धरती का सृजन, और फिर से करेगा एक प्रेममयी धरती का सृजन। मेरी एक और रचना है संघर्ष।
अलहड़ नदियाँ जानती हैं समुद्र का हटी स्वभाव। अलहड़ नदियाँ जानती हैं समुद्र का हटी स्वभाव। फिर भी उसे बदलने के प्रयास में खुद को नेस्ता नाबूद कर देती हैं। समुद्र विफल कर देता है नदियों के सभी प्रयास। समुद्र विफल कर देता है नदियों के सभी प्रयास। ज्वार भाटों से डरा दिखाता है अपना बल। ज्वार भाटों से डरा दिखाता है अपना बल। नदियाँ जारी रखती हैं प्रयास। नदियाँ जारी रखती हैं प्रयास। खारे जल को मीठा करने का। करती रहती हैं संघर्ष आखिरी सांस तक। करती रहती हैं संघर्ष आखिरी सांस तक। मेरी एक और रचना है, आहुति। ये एक संवादात्मक कविता है जिसमें संवाद किया गया है। अम्मा, तुमसे कहनी एक बात। अम्मा, तुमसे कहनी एक बात। बाबूजी से रही दो कदम पीछे या चली साथ। बाबूजी से रही दो कदम पीछे या चली साथ। कैसे रख पाती थी तुम उन्हें हाथों हाथ। कैसे रख पाती थी तुम उन्हें हाथों हाथ। जब मनवानी होती थी तुम्हें कोई बात, जब मनवानी होती थी तुम्हें कोई बात, तो करती थी प्यार से बात या करती थी जिद। हृदय छलनी होने पर छुपा लेती थी छाले या बड़बड़ाकर खुद ही कर लेती थी गुस्से की आग ठंडी, या लड़ झगड़ कर खोल देती थी मन के जंग खाए ताले। अच्छा सुनो, जब मन नहीं चाहता था घर के कामकाज को तुम्हारा, तब क्या छोड़ देती थी तुम यूँ ही काम सारा, या बेमन से निपटा देती थी चढ़ा मन का पारा। अच्छा बताओ, चूल्हे में रोटियाँ सेकती, कुछ विचारों में डूब जब जल जाती थी तुम्हारी उंगलियाँ, तब छलक पड़े आंसुओं को पल्लू से पोंछ कर खुद को डांट कर फिर से काम में लग जाती थी, या हाय हाय करके घर सर पर उठा लेती थी। अम्मा, क्या तुम खुद से ही नहीं लड़ती रहीं? अपनी अंतरात्मा से गुत्थम गुत्था नहीं करती रहीं? या तुमने समझा लिया था खुद को, ढाल दिए थे अपने सपने हम बच्चों में, या तराश दिया था हमें अपने सपनों के खांचे में, और दे दी थी आहुति अपनी इच्छाओं की।
हृदय के हवन कुंड में स्वाहा की ध्वनि के साथ। हृदय के हवन कुंड में स्वाहा की ध्वनि के साथ। है जो एक अन्य किताब में प्रकाशित हुई थी, मधुमक्खियाँ, वो मैं आपके सामने रख रही हूँ। नृत्यांगना सी रंगत छरहरी, नृत्यांगना सी रंगत छरहरी, बिजली सी फुर्तीली योद्धा घुमंतु, बिजली सी फुर्तीली योद्धा घुमंतु। चक्री सा नृत्य कर जब तेज स्वर में बजाती है सारंगी सी धूम, तो मादकता बिखर जाती है हवाओं में। फूल डूब जाते हैं वाद्य यंत्रों से मधुर आवाज में। उन्हें मग्न देख चुपचाप किसी चिकित्सक की भांति अपने इंजेक्शन से खींच लेती है मकरंद। ठीक उसी पल अपने पंखों से फूलों को सहला चिपका लेती है परागकण और चल देती है। प्रकृति द्वारा सौंपी गई जिम्मेदारी का निर्वाह करने के लिए। आधा लीटर शहद, 20 लाख फूलों से मकरंद, एक लाख किलोमीटर की यात्रा, हजारों साल तक खराब ना होने वाला शहद, धरा को हरा भरा रखने को, इस चिंता के बाद भी हम ये मानने को तैयार नहीं। इस चिंता के बाद भी हम ये मानने को तैयार नहीं कि डंक मधुमक्खी के पास नहीं, हमारे पास है। कि डंक मधुमक्खी के पास नहीं, हमारे पास है। एक रचना है पतझड़ का प्यार। जब तय करेंगे बसंत से पतझड़ का सफ़र, जब तय करेंगे बसंत से पतझड़ का सफ़र हम तुम, तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक। जब संतानें जा बसेंगी अपने अपने घोंसलों में, रह जाएंगे हम तुम, तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक। जब मेरी पीड़ा बन जाए तुम्हारी पीड़ा, तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक। जब आदि हो चुके होंगे हम एक दूसरे की अच्छी बुरी आदतों के, तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक। जब बना ना पाऊं वेड़ी, दुखते हो मेरे हाथ, संवार कर मेरे बालों को जता देना प्रेम, और तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक। जब लड़खड़ा जाऊं चलते चलते, संभाल लेना तुम, कांधे का सहारा दे, बांध लेना आलिंगन में, और तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक। यादों के झरोखों में झांकते, जब लड़ते झगड़ते मिलेंगे हम, मुस्कुराकर किसी बात पर यूं ही, तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक, तब करना तुम प्रेम सर्वाधिक। धन्यवाद।